Hello dear students, as usual I am Navanil Gaud from Tagore School Parbatsar and we are studying our GK book of class 5th. आज हम लोग स्टडी कर रहे हैं हमारी क्लास फिफ्थ की GK book Knowledge Hub. And as you know, जैसा कि आप जानते हैं, we have to study today the lesson number 5. जैसा कि आप जानते हैं आज हमें lesson नंबर 5 स्टडी करना है। We have studied the 4 lessons of this of this book already in our previous videos. अपने पिछले वीडियोस में हम लोग इसके 4 लेसन्स ऑलरेडी स्टडी कर चुके हैं and we are studying today the fifth lesson of this book. आज हम लोग इस लेसन का फिफ्थ, uh, इस बुक का फिफ्थ लेसन स्टडी कर रहे हैं। And the fifth lesson of this book is speed of vehicles. और इस लेसन का जो इस बुक का जो फिफ्थ लेसन है वो है स्पीड ऑफ व्हीकल्स, मींस जिसका मतलब है वाहनों की गति। व्हीकल्स यानी होते हैं वाहन जो रोड पर चलते हैं, जिनमें व्हील्स होते हैं। जो वाहन होते हैं उनको व्हीकल्स कहा जाता है। व्हीकल्स की स्पीड यानी गति आप लोग जानते हैं, अलग-अलग टाइप के व्हीकल्स रोड पर चलते हुए हम देख पाते हैं। Cycle, motorcycle, car, jeep, truck, बैलगाड़ी, बहुत टाइप के व्हीकल्स हम लोग देखते हैं। सबकी अपनी अपनी स्पीड होती है, कोई कम स्पीड से चलता है, कोई थोड़ी ज्यादा स्पीड से चलता है। सबकी अपनी अपनी पावर होती है। तो अपनी अपनी क्षमता के अनुसार अलग-अलग जो व्हीकल्स होते हैं वो चलते हैं। ये इस लेसन का नेम है। और यहाँ पर इस लेसन की जो कैटेगरी है, जिस कैटेगरी का ये लेसन है वो है साइंस एंड टेक्नोलॉजी, विज्ञान और तकनीक, इससे संबंधित ये लेसन है। स्पीड ऑफ व्हीकल्स, वाहनों की गति। तो अलग-अलग जो व्हीकल्स होते हैं उनकी अलग-अलग स्पीड होती है। यहाँ पर इस लेसन में हम लोग कुछ ऐसे व्हीकल्स के बारे में स्टडी करेंगे जिनकी स्पीड बहुत तेज होती है, जो हम लोग इमेजिन भी नहीं कर पाएंगे शायद कि कितनी स्पीड से ये व्हीकल्स चलते हैं। तो आइए स्टडी करते हैं व्हीकल्स की स्पीड के बारे में, गाड़ियों की स्पीड के बारे में। Speed is something that, speed यानी गति, स्पीड is गति है, समथिंग यानी कुछ, दैट यानी जो कि, गति वो कुछ ऐसी चीज है जो कि फैसिनेट्स, फैसिनेट्स यानी मोहित करती है। स्पीड एक ऐसी चीज है जो फैसिनेट करती है, जो मोहित करती है, जो हमारा मन, मन को प्रभावित करती है, आकर्षित करती है। ईच यानी प्रत्येक को, एंड एवरीवन यानी हर व्यक्ति को, प्रत्येक और हर व्यक्ति को प्रभावित करती है, मन को मोहित करती है। तो स्पीड जो होती है, जो गति होती है, वो हर किसी को फैसिनेट करती है, फैसिनेट यानी मोहित करती है। With the invention of fastest machines, with यानी होता है साथ में, द इन्वेंशन यानी आविष्कार, आविष्कार के साथ में, किसके आविष्कार के साथ में? Of fastest machines, fast, fast यानी होता है तेज, उसकी सुपरलेटिव डिग्री है फास्टेस्ट यानी सबसे तेज। जो सबसे तेज मशीनें हैं, मशीन्स यानी मशीनें, सबसे तेज सबसे फास्टेस्ट जो मशीनें हैं उनके इन्वेंशन के साथ, इन्वेंशन यानी आविष्कार के साथ, सबसे तेज मशीनों के, सबसे स्पीड वाली मशीनों के इन्वेंशन के साथ, उनके आविष्कार के साथ, साइंटिस्ट्स यानी वैज्ञानिक एंड इंजीनियर्स और इंजीनियर लोग, साइंटिस्ट और इंजीनियर्स हैव मेड बना चुके हैं दिस पॉसिबल, इसको संभव, यानी इस बात को संभव बना दिया है वैज्ञानिकों ने, साइंटिस्ट्स ने और इंजीनियर्स ने अपनी फास्ट से फास्ट यानी फास्टेस्ट मशीनों के इन्वेंशन के साथ, उनके आविष्कार के साथ। ये जो गति है, जो स्पीड है, ये हर किसी को मोहित कर लेती है। इस बात को अपनी तेज मशीनों के आविष्कार के साथ वैज्ञानिकों और इंजीनियरों ने पॉसिबल बना दिया है, संभव बना दिया है। यानी कि, अ, इसका भावार्थ ये है, इसका जो सेंस है, सेंस ये है कि वैज्ञानिकों ने यानी, अ, साइंटिस्ट और इंजीनियर्स ने ऐसी मशीनें बना दी है, इतनी तेज चलने वाली मशीनें बना दी है, इतनी फास्टेस्ट मशीनें बना दी है कि वो हर किसी को फैसिनेट करती है, हर किसी को आकर्षित करती है, हर किसी को मोहित कर लेती है। तो आइए इनके बारे में थोड़ा सा पढ़ते हैं। रीड द डिस्क्रिप्शन, पढ़िए द डिस्क्रिप्शन यानी वर्णन, वर्णन को पढ़िए, डिस्क्रिप्शन को पढ़िए, एंड नेम और नाम बताइए the fastest human made machine marvels. The fastest यानी सबसे तेज, ह्यूमन मेड यानी मनुष्य द्वारा बनाई गई, मार्वल्स यानी चमत्कार।
ये मशीनें इतनी तेज हैं जिनके बारे में हम पढ़ने वाले हैं कि उनको चमत्कार की संज्ञा दी गई है। चमत्कार वो होता है जो आश्चर्यचकित कर देता है, जो हमें हैरान कर देता है, जिसकी हम कल्पना नहीं करते हैं। ऐसी जो चीज होती है वो चमत्कार कहलाती है। इंग्लिश में इसको मार्वल कहते हैं। मार्वल मनुष्य द्वारा बनाए गए मार्वल यानी चमत्कार। तो फिर से अपन इसको पढ़ेंगे। रीड द डिस्क्रिप्शंस, वर्णन को पढ़िए, एंड नेम और नाम बताइए, the fastest human made marvels, मनुष्य सबसे तेज मनुष्य द्वारा बनाए गए चमत्कारों के नाम बताइए, with the help of the clue box. Clue box नीचे दिया जाता है हर लेसन में, यहां पर भी है। उस क्लू बॉक्स की हेल्प से इन मनुष्य के द्वारा बनाई गई फास्टेस्ट यानी सबसे तेज ये जो चमत्कार है, चमत्कार नहीं है वास्तव में, ये तो मशीनें हैं, लेकिन इनको, आ, इनकी विशेषता बताने के लिए इस शब्द का प्रयोग किया गया है, मार्वल यानी चमत्कार। एक तरह से चमत्कार बोला है इसको, असली में चमत्कार नहीं है, असली में तो ये मशीनें ही हैं जो मनुष्य द्वारा बनाई गई है। तो उनके नाम बताने हैं अपने को कि उनका नाम क्या है। तो इनका डिस्क्रिप्शन दिया गया है, इनका पिक्चर दिया गया है और उसका नाम हमें बताना है। यहां पर फोर ऐसी मशीन्स दी गई है, number one, number two, number three and number four. ऐसी ये फोर मशीन्स दी गई है, इनका थोड़ा बहुत इनके बारे में वर्णन बताया गया है, उनकी जानकारी दी गई है, इंफॉर्मेशंस दी गई है और हमें उसका नाम बताना है। यहां पर नीचे क्लू बॉक्स में इनके नाम दिए गए हैं। पहला नाम है बुगाती वेरोन। बुगाती वेरोन नाम है एक मशीन का, ये देख पा रहे हैं आप, बुगाती वेरोन एक मशीन है। दूसरा है यूरोकॉप्टर एक्स थ्री, ये भी एक मशीन है, यूरोकॉप्टर एक्स थ्री। तीसरा है शंघाई मैगलेव, शंघाई मैगलेव भी एक मशीन है। और नॉर्थ अमेरिकन एक्स फिफ्टीन, ये भी एक मशीन है। तो ये किन किन के नाम हैं, चार नाम हैं, चार मशीनें हैं। तो आइए सबसे पहली मशीन के बारे में पढ़ते हैं कि ये क्या है। ये मशीन जिसका पिक्चर आप देख पा रहे हैं, ये कार है, कार का चित्र आप देख पा रहे हैं, स्पेशल कार है ये, अ, इसको रेसिंग कार कहते हैं। इनमें बहुत तेज, अ, सुपर एनर्जी वाला, सुपर एफिशिएंट, पावरफुल इंजन लगा रहता है। बहुत पावरफुल इंजन होता है इनका। ये कार जो है वो बहुत तेज गति वाली कारों में से एक है, दुनिया की सबसे तेज गति की कार है ये। और कितनी तेज चल सकती है वो भी अभी हम पढ़ेंगे, लेकिन जैसा कि आप पिक्चर में देख पा रहे हैं, ये इट इज ए कार, ये कार है, it is a racing car, इसको रेसिंग कार कहते हैं। आइए पढ़ते हैं इसके बारे में। With a top speed of 267.85 miles per hour, एक टॉप स्पीड के साथ है ये। इसकी जो स्पीड है वो टॉप स्पीड है, विद ए टॉप स्पीड, एक टॉप स्पीड के साथ। और कितनी स्पीड है इसकी? 267.856 माइल्स पर आवर। अब एक घंटे में इतने माइल्स चल सकती है ये, तो ये माइल कितना होता है? तो माइल एक माइल में डेढ़ किलोमीटर होता है, लगभग 1.609 किलोमीटर होता है एक माइल में, तो लगभग डेढ़ हो गया, एक में डेढ़, यानी, अ, 266 को अगर आप ये मान लीजिए 300 मान लें तो इसमें 150 और जोड़ देंगे तो ये लगभग 400 किलोमीटर प्रति घंटा की स्पीड से दौड़ सकती है। लगभग 350 से 400 किलोमीटर पर ओवर की स्पीड से ये दौड़ सकती है। अपनी जो, जो गाड़ियां आती है वो लगभग, अ, 200 तक होती, मीटर ही 200 तक होता है उनमें, 200 तो, अ, चढ़ती नहीं है लगभग, लेकिन 200 तक का लगभग मीटर होता है गाड़ियों में। लेकिन इसका, इसकी जो स्पीड है वो 400 किलोमीटर प्रति घंटा, 350 से 400 किलोमीटर प्रति घंटा। ये माइल बताए गए हैं एक घंटे में 267 पॉइंट, पॉइंट के बाद तो चलो छोड़िए आप, 267 ही मान लो आप, 267 माइल्स पर ओवर, एक घंटे में इतने माइल्स ये चलती है। माइल का मतलब होता है एक वन माइल में 1.609 किलोमीटर होते हैं, यानी डेढ़ किलोमीटर हो गया एक माइल में। तो इतना इसकी स्पीड है। This is the fastest car, ये सबसे तेज कार है। फास्ट का मतलब होता है तेज, और जब ईएसटी लग जाता है तो वो सुपरलेटिव बन जाती है वो डिग्री, यानी सबसे तेज, फास्टेस्ट यानी सबसे तेज कार है ये। अब इसका नाम अपने को बताना है, इसका डिस्क्रिप्शन हम पढ़ चुके हैं। With a top speed of twenty, uh, 267.856 miles per hour, top speed के साथ, कितनी टॉप स्पीड? दो सौ सड़सठ माइल्स पर आवर, एक घंटे में 267 माइल्स की टॉप स्पीड के साथ। This is the fastest car, ये सबसे तेज कार है। And what is its name, इसका नाम क्या है वो हमें लिखना है। And its name is Bugatti Veyron. ये बुगाती वेरोन कार है, जिस ये कार जो है ये जर्मनी में इसको डेवलप किया गया है और इसको डिजाइन किया गया है और फ्रांस ने इसको बनाया है। फ्रांस में ये बनती है, इसकी डिजाइन और इसका डेवलपमेंट जर्मनी में हुआ। फ्रांस वो, वो देश है जिसने रफाल बनाया है। रफाल वो दुनिया का सबसे बेहतरीन जो एयरक्राफ्ट या फाइटर क्राफ्ट है, जो भारत में अभी अभी 5 रफाल जो हवाई जहाज भारत ने खरीदे हैं फ्रांस से। तो दुनिया के सबसे एडवांस फाइटर क्राफ्ट बनाने वाला जो कंट्री है फ्रांस, उसी ने ये बुगाती वेरोन जो फास्टेस्ट कार है वो बनाई है। Its name is Bugatti Veyron and it is the fastest car. ये सबसे तेज कार है। Dear students, you have write the description first and then its name. देखो, आपको जो ये लेसन का वर्क करना है इसमें क्या करना है, सबसे पहले lesson नंबर 5 मेंशन करना है, उसके बाद लेसन का नेम मेंशन करना है, स्पीड ऑफ व्हीकल्स, उसके बाद ये रेड वाला जो क्वेश्चन है वो राइट डाउन करना है, और उसके बाद में आपको ये रेड वाला क्वेश्चन मैं आपको शो कर देता हूँ। ये रेड वाला क्वेश्चन करने के बाद ये क्लू बॉक्स मत लिखना भले ही आप, उसके बाद नंबर 1 लगा के ये डिस्क्रिप्शन लिख देना, और नीचे डिस्क्रिप्शन लिखने के बाद जैसे आंसर लिखते हैं अपन वैसे इसका नेम लिख देना। आंसर मत लिखना, डैश लगा के नेम लिख देना, बुगाती वेरोन, इस तरह से। फिर इसके बाद वन लाइन ब्लैंक लीव कर देना। Then you have to write the second description and its name, then leave one blank line, then write the third description and then in the next line its name, and then again leave the blank line and write down the fourth description and its name. In this way you have to write, uh, you, you have to complete your written work. इस तरह से आपको अपना रिटन वर्क कंप्लीट करना है। Let's study the second. आइए दूसरा स्टडी करते हैं। As you can look on the screen, जैसा कि आप स्क्रीन पर देख पा रहे हैं, इट इज ए एयरक्राफ्ट, ये एक हवाई जहाज है। क्या है इसका डिस्क्रिप्शन, पढ़ते हैं आइए। दिस इज द फास्टेस्ट, ये सबसे तेज मैंड एयरक्राफ्ट यानी मानव युक्त विमान है। देखिए विमान जो होते हैं दो टाइप के होते हैं, एक तो जिसमें मनुष्य बैठ करके चलाता है, कुछ ऐसे भी हैं जिनमें मनुष्य नहीं बैठते हैं, जैसे रॉकेट होता है। रॉकेट में मनुष्य नहीं जाते हैं, केवल सैटेलाइट जाता है उसमें। तो रॉकेट मैन मैंड नहीं होता, वो मैन लेस होता है, यानी ह्यूमन लेस होता है, मनुष्य उसमें नहीं जाता, केवल मशीनें जाती है। लेकिन ये मनुष्य युक्त है, इसमें मानव युक्त है, ये है मैंड एयरक्राफ्ट है ये। This is the fastest manned aircraft, ये मनुष्य युक्त सबसे फास्टेस्ट ये विमान है। With a speed of 7274 kilometre per hour, ये 7274 किलोमीटर एक घंटे में उड़ सकता है। 7000 किलोमीटर एक घंटे में ये उड़ सकता है। It is very fast speed. ये रफाल की स्पीड है। जो रफाल अभी भारत में आए हैं, 5 रफाल आए हैं भारत में, बहुत तेज स्पीड है उसकी। ये उसकी स्पीड है, रफाल वाली स्पीड 7274 किलोमीटर्स। ये मानव युक्त विमान है, सबसे तेज गति वाला।
और इसका नेम है नॉर्थ अमेरिकन एक्स फिफ्टीन, इसका नाम है ये। तो आपको जैसे फर्स्ट का, फर्स्ट डिस्क्रिप्शन और उसका नेम लिखने के बाद वन लाइन ब्लैंक छोड़ के या सेकंड डिस्क्रिप्शन और इसका नेम लिखना है नेक्स्ट लाइन में। Now it is the third description, उसके बाद वन लाइन ब्लैंक छोड़ करके फिर थर्ड डिस्क्रिप्शन लिखना है। जैसा कि आप देख पा रहे हैं it is a train, ये एक ट्रेन दिखाई दे रही है। ये भी बहुत फास्ट ट्रेन है, ये फास्टेस्ट ट्रेन है। This is the fastest train, ये सबसे तेज ट्रेन है इन द वर्ल्ड, पूरी दुनिया में। इट कैन कवर, ये कवर कर सकती है a distance of four thousand, sorry, four hundred thirty one kilometre in one, in an hour. एक ओवर में, एक घंटे में ये 431 किलोमीटर की डिस्टेंस यानी दूरी कवर कर सकती है। ये ऐसी ट्रेन है, ये फास्टेस्ट ट्रेन है। What is the name of its? Shanghai maglev, इसका नाम है शंघाई मैगलेव। ये ट्रेन है जो कि फास्टेस्ट ट्रेन है और ये इसकी स्पीड है 431 किलोमीटर इन एन ओवर। एक ओवर में 431 किलोमीटर पर घंटे की रफ्तार से चल सकती है Shanghai maglev. You have to leave one blank line after it. इसके बाद आपको इस एक लाइन ब्लैंक लीव करनी है। Then it is the fourth description with, जैसा कि आप देख पा रहे हैं इट इज ए हेलीकॉप्टर. ये एक हेलीकॉप्टर है क्योंकि इसमें ऊपर फैन लगा हुआ है। With a speed of four hundred forty seventy four kilometre per hour, एक सात चार सौ बहत्तर किलोमीटर पर आवर की स्पीड के साथ। This is the fastest helicopter, ये सबसे तेज हेलीकॉप्टर है। And its name is Eurocopter X three, इसका नाम है Eurocopter X three. Dear students, you have to do the written work of these four description. इन चार डिस्क्रिप्शन के साथ आपको ये रिटन वर्क करना है। सबसे पहले लेसन का नेम और नंबर, उसके बाद रेड वाला क्वेश्चन, उसके बाद नंबर लगा करके डिस्क्रिप्शन और उसका नेम, और हर एक डिस्क्रिप्शन और नेम के बाद वन लाइन ब्लैंक आप लीव छोड़ते जाएं। क्लू बॉक्स का यूज हम कर चुके हैं। फैक्ट बॉक्स यहां पर दिया गया है, आइए इसमें से स्टडी कर लेते हैं क्या है ये। आपने बुलेट ट्रेन का नाम सुना होगा, अभी कुछ दिनों पहले बुलेट ट्रेन की, बुलेट यानी होती है गोली, जैसे बंदूक में से गोली निकलती है उसको बुलेट कहते हैं। तो बुलेट की स्पीड से अगर कोई चीज चलती है तो उसको बुलेट की स्पीड कहते हैं। तो ये बुलेट ट्रेन का नाम उसी के कारण से रखा गया है क्योंकि ये बहुत तेज गति से चलती है बुलेट ट्रेन, और ये अब चलने वाली है अपने देश में भी। अभी अपने देश में बुलेट ट्रेन नहीं चलती है, लेकिन अब आने वाले, अभी 2020 चल रहा है, 2022 में यानी दो साल बाद अपने देश में भी बुलेट ट्रेन चलने वाली है, जो कि अहमदाबाद और मुंबई के बीच में चलेगी, क्योंकि ये दोनों ही जगह जो है वो व्यापार के लिए, ट्रेड के लिए बहुत ही इम्पोर्टेंट है। बहुत सारे लोग मुंबई से अहमदाबाद जाते रहते हैं, आते रहते हैं, तो उनकी यात्रा को तेज बनाने के लिए और इससे व्यापार बढ़ेगा क्योंकि लोग तेजी से आ जाएंगे, आ पाएंगे, जा पाएंगे मुंबई और अहमदाबाद के बीच। तो ऐसी ये बुलेट ट्रेन चलने वाली है 2022 में। आइए थोड़ा सा इसके बारे में स्टडी करते हैं। फैक्ट बॉक्स, तथ्यात्मक बॉक्स है, इसमें कुछ फैक्ट लिखा हुआ है, सत्य बात लिखी हुई है। The Mumbai Ahmedabad high speed rail corridor, ये एक कॉरिडोर यानी बरामदा होता है। ये एक कॉरिडोर बनने वाला है। एक बीच में जब कोई जो दो चीजें जुड़ जाती है तो उसको कॉरिडोर के नाम से भी जानते हैं। तो मुंबई और अहमदाबाद, मुंबई तो महाराष्ट्र में है, अहमदाबाद जो है वो गुजरात में है, लेकिन दोनों को जोड़ा जा रहा है, इसलिए इसको एक कॉरिडोर का नाम दिया गया। इनके बीच में एक कॉरिडोर डेवलप हो रहा है। The Mumbai Ahmedabad high speed rail corridor, इन दोनों के बीच में एक हाई स्पीड यानी बहुत तेज गति वाला रेल कॉरिडोर यानी रेल का एक कॉरिडोर बना, बरामदा, बरामदा तो नहीं है लेकिन कॉरिडोर नाम दिया गया उसको, रेल का कॉरिडोर बन रहा है। Is an under construction high speed, under construction, construction का मतलब होता है निर्माण, अंडर कंस्ट्रक्शन का मतलब चालू है निर्माण, अंडर कंस्ट्रक्शन यानी निर्माण चालू है यानी बन रहा है अभी। Is an under construction high speed rail line, ये जो मुंबई अहमदाबाद जो हाई स्पीड रेल कॉरिडोर है ये अंडर कंस्ट्रक्शन यानी अभी निर्माण चालू है, उसका कंस्ट्रक्शन रनिंग में है। और ये एक हाई स्पीड रेल लाइन है, ये रेल की लाइन है एक हाई स्पीड वाली। कनेक्टिंग द सिटीज, ये इन सिटीज को कनेक्ट करती है, जोड़ती है। कौन सी सिटीज को? Of Ahmedabad and Mumbai, Ahmedabad और मुंबई को ये जोड़ती है। और ये चालू है, इसका कंस्ट्रक्शन, निर्माण चालू है। The first bullet train of India, Bharat की पहली bullet train is scheduled to leave, ये लीव यानी रवाना होने के लिए इसका समय तय है। फॉर फर्स्ट रन, पहली रन के लिए, पहली बार दौड़ने के लिए, दौड़ने के लिए इस पहली बार दौड़ने के लिए रवाना होने का जो शेड्यूल है, इसका जो टाइम टेबल है कि ये पहली बार कब रवाना होगी, कब पहली बार दौड़ेगी, वो टाइम टेबल है ऑन फिफ्टींथ अगस्त 2020, यानी 2022 को जब हम स्वतंत्रता दिवस मनाएंगे 15 अगस्त को, तब ये पहली बार भारत की पहली जो बुलेट ट्रेन है वो चलेगी।
मुंबई और अहमदाबाद के बीच। तो ये एक बड़ा फैक्ट है और हमारा देश तरक्की के जो पायदान आगे बढ़ा रहा है उसमें एक नया ये पायदान आएगा, एक नई इस तरक्की की सीढ़ी में एक नया ये स्टेप होगा भारत का कि भारत में भी बुलेट ट्रेन चलेगी और जब एक ट्रेन चलेगी तो फिर और भी चलेगी, लेकिन ये सबसे पहली ट्रेन होगी बुलेट ट्रेन जो बहुत हाई स्पीड से चलती है, इसीलिए इसका नाम है बुलेट ट्रेन। आपको ये लिखना नहीं है, ये केवल नॉलेज के लिए था। You have to do the written work of of only these four boxes. ये जो फोर बॉक्सेज हैं जो हमने किए हैं, केवल आपको इनका रिटन वर्क करना है। Okay dear students, do your work in very good handwriting. We will meet in next video and we will do the next part, next lesson of this lesson in our next video. अगले वीडियो में हम अपना नेक्स्ट सिक्स्थ लेसन इस G.K बुक का करेंगे। Today you have to do the work of fifth lesson. आज का जो वीडियो है इसमें आपको फिफ्थ लेसन का वर्क करना है। Okay, have a nice day, see you and bye.